नमस्कार, आप सभी को स्वागत है मेरे YouTube channel jitu rashoi में। तो आज का वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करती हूँ। यहाँ पे 200 ग्राम पनीर मैं घर का बनाया हुआ पनीर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो मार्केट का भी पनीर यूज़ कर सकते हैं। तो इसे कट कर लेना है। तो आप चाहें तो लंबे लंबे पीसेस में भी इसे कट कर सकते हैं या छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हैं, पर मैं मीडियम में ही कट कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से कट कर लेना है। तो बाकी को भी इसी साइज़ में कट करना है। तो यहाँ पे कट करके पनीर हो गया है रेडी। देख सकते हैं एकदम मीडियम पीसेस में है। यहाँ पे एक बाउल में लेना है बेसन और काली मिर्च का पाउडर और गरम मसाला का पाउडर, धनिया पाउडर, आमचूर पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक और अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट वन टीस्पून और इसे थोड़ी सी पानी डाल करके और कर लेना है मिक्स। तो अच्छे से मिक्स करना है, एकदम से स्मूथली मिक्स, कोई भी लम्स इसमें नहीं रहना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे कितने अच्छे से बेटर तैयार हो चुका है और इसका कंसिस्टेंसी इसी टाइप से रखना है ताकि पनीर में ये लेयर अपना बना सके। तो यहाँ पे इसे स्मूथली मिक्स कर लेना है। ये हो गया है रेडी। यहाँ पे लेना है कढ़ाई, ये गर्म हो चुका है तो इसमें ऑयल डाल देना है, रिफाइन ऑयल। तो ये बेटर में पनीर को डालना है और एक पनीर को लेकर के इस तरीके से बेटर से लपेट देना है ताकि अच्छे से पकौड़ा बन सके। तो बाकी को भी उसी तरीके से कर लेना है और देखिए इस तरीके से डुबो लेना है बेसन में और कढ़ाई में इस तरीके से डालना है। तो यहाँ पे ऑयल भी गर्म हो चुका है तो मैं पनीर को एक एक करके डालती हूँ। डालते जाना है और सटा करके नहीं डालना है, नहीं तो ज्वाइंट हो जाएगा। तो थोड़ी सी अलग फलक में डालना है। तो एक से डेढ़ मिनट तक इसे पकने देना है और फिर से पलट देना है।
तो देखिए यहाँ पे पलट करके हो गया है रेडी और फिर से एक से डेढ़ मिनट पकाने हैं। और जब तक कलर नहीं आ जाता है एक से दो बार पलट करके और इसे अच्छे से कलर आने तक और पका, पक जाने तक पकाना है। तो दो से तीन मिनट में फिर से ये रेडी हो जाता है पक करके। तो देखिए यहाँ पे कलर भी आ चुका है तो इसे छन करके मैं साइड कर लेती हूँ। और सेम प्रोसेस से दोबारा मैं डाल देती हूँ जो बचा है पनीर वो। तो इस तरीके से बनाएंगे ना तो paneer ka pakoda बच्चे भी बहुत चाव से खाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनता है। आप ज़रूर इस तरीके से ट्राई कीजिएगा अपने घर में और अपने बच्चे को ज़रूर खिलाइएगा। तो देखिए यहाँ पे पनीर में कितने अच्छे से सुनहरा सा कलर आ गया है ना। तो इसे भी एक से दो बार पलट लेना है इधर से उधर। और देखिए कितने अच्छे से ये पक करके हो गया है रेडी। तो इसे भी छन करके साइड कर लेना है। तो यहाँ पे मेरा paneer ka pakoda बन करके हो गया है रेडी। और इसे काले नमक के साथ सर्व करना है। और वीडियो कैसा लगता है ज़रूर कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा और अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।